Hello friends, Madhumitar little kitchen में वेलकम. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। आज मैं शेयर कर रही हूँ बहुत आसान तरीके से बना हुआ एक मिठाई का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग कोई भी मिठाई यानी स्वीट्स बनाते तो उसके लिए बहुत सारा इंग्रेडिएंट्स ज़रूरी होता है, जैसे दूध, मावा, ऐसा फिर दूसरा कोई इंग्रेडिएंट्स। लेकिन आज मैं सिंपल दो चीज़ों से बनाऊंगी बहुत बढ़िया सा एक मिठाई का रेसिपी। बनाना बहुत ईजी है, लेकिन खास कुछ टिप्स फॉलो करके ये वाला रेसिपी यानी ये वाला मिठाई बनाएंगे तो बहुत बढ़िया सा परफेक्ट बनेगा। अंदर का टेक्सचर भी बढ़िया सा आएगा और बहुत दिन तक ये स्टोर करके रख सकती है, मतलब पंद्रह से बीस दिन ये वाला मिठाई स्टोर करके भी रख सकते हैं। बिल्कुल ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स ज़रूरी नहीं होता है। चलो फिर ये बढ़िया सा मिठाई यानी स्वीट्स बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने ये वाला मिठाई बनाने के लिए एक बड़ा साइज का कोकोनट को मैंने इसी तरीके से फोड़ लिया और ऊपर का जो काला वाला छिलका रहता है पूरा निकाल लिया। बढ़िया सा इसमें कलर भी आएगा, टेस्ट भी परफेक्ट आएगा। तो ज़रूर ये बात का ध्यान रखना, अच्छी तरह से नारियल को फोड़ना और ऊपर का जो छिलका है काला वाला छिलका पूरा अच्छी तरह से निकालना है। कोई भी पिलर की हेल्प से ये वाला छिलका आसानी से निकाल सकते हैं। आप जो इसको मिक्सी में पीसते हैं, लेकिन मिक्सी में पीसने के लिए इसको थोड़ा सा छोटा छोटा बारीक टुकड़ा में काट लेते हैं। ऐसा है अगर बड़ा टुकड़ा मिक्सी पर में डाल देंगे तो ये आसानी से पीसेंगे नहीं, तो इसीलिए थोड़ा सा मैंने इस तरीके से छोटा टुकड़ा में काट लेती हूँ। बहुत आसानी से काट जाएगा, क्योंकि ऊपर का जो काला वाला छिलका होता है वो थोड़ा सा कड़क होता है, लेकिन ऊपर का छिलका निकालने के बाद बहुत आसानी से काट सकते हैं। आप चाहते इसको नॉर्मली कोई भी जैसे नारियल घुमाने वाला रहता है ना, उसको हेल्प से भी थोड़ा सा बारीक भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने पूरा काट लिया। अब मिक्सी पॉट में डाल के अच्छी तरह से इसको बारीक कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से पॉट में डाल देती हूँ और बिना पानी वगैरह यूज़ करके अच्छी तरह से इसको पीस लेंगे। तो देखिए बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये बहुत ही महीन ये पीसना हो गया। बहुत आसानी से पीस सकते हैं, थोड़ा सा बारीक टुकड़ा में काट लेंगे। तो इस तरीके से मैंने पूरा नारियल को पीस लेती हूँ। जितना माहीन इस नारियल को पीसेंगे उतना बढ़िया सा इसका टेस्ट भी आएगा और परफेक्ट टेक्सचर भी आएगा। तो मैंने और भी चम्मच की हेल्प से उठा के दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके का नारियल को पीसना है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा भी छोटा कोई टुकड़ा नारियल का नहीं है। चलिए फिर अब बनाना शुरू करते हैं। मेजरमेंट भी परफेक्ट होना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो कप मैंने नाप लिया। दो कप ये पिसा हुआ नारियल यूज़ कर रही हूँ। एक कप डाल दिया और एक कप डाल देती है। दो कप पिसा हुआ नारियल के साथ मैं डाल रही हूँ एक कप गुड़। एक कप डाल देती हूँ और थोड़ा सा मैंने डालती हूँ, मतलब वो थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, आप चाहे तो एक कप भी डाल सकते। एक कप और थोड़ा सा आधा कप मैंने मतलब डेढ़ कप गुड़ डाल दिया। अगर मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो एक कप भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके साथ मैंने चीनी वगैरह कुछ भी नहीं मिलाऊंगी, सिर्फ गुड़ और नारियल को अच्छी तरह से पकाना है। किस तरीके से पकाएंगे वो भी दिखाती हूँ। बहुत ज़्यादा देर तक इसको पकाएंगे तो परफेक्ट टेक्सचर नहीं बनेगा।
तो गैस का हीट मीडियम रख के अभी मैंने ये गुड़ और नारियल को अच्छी तरह से पकाऊँगी। दूध वगैरह बिल्कुल ही नहीं डालना है। अगर दूध डालेंगे तो इसका टेस्ट परफेक्ट आएगा, लेकिन ज़्यादा दिन तक टिकेगा नहीं। तो थोड़ा सा भी दूध पानी बिल्कुल ही यूज़ नहीं करना है। आप चाहे तो गुड़ की जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चीनी का टेस्ट अलग होता है, गुड़ का टेस्ट उससे भी बेहतर लगेगा। इसी तरीक़ा से ज़रूर एक बार बनाना है। तो देखिए धीरे धीरे अच्छी तरह से गुड़ और ये नारियल को मिला लिया। ये थोड़ा सा गीला लग रहा है। अभी कम से कम 20 से 25 मिनट तक इसको मैंने पकाऊँगी ताकि इसका टेक्सचर भी परफेक्ट आ जाएगा और ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, मतलब अच्छी तरह से इसका बाइंडिंग भी लाना है। तो गैस का हीट मीडियम रख के पकाना है इसको, ज़्यादा फुल हीट में पकाना नहीं। इसमें फिर क्या होगा, ये थोड़ा सा जला हुआ स्मेल आएगा और परफेक्ट टेस्ट भी नहीं आएगा। थोड़ी देर में मतलब 10 से 15 मिनट के बाद ये थोड़ा सा टाइट होना शुरू कर देगा, मतलब डो जैसा बन जाएगा। दूसरा कुछ भी इंग्रेडिएंट्स डालने का ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही गुड़ अगर ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो ये थोड़ा सा कड़क हो जाता है। तो गैस का हीट मीडियम रख के इसको पकाना है। मैं बाद में दिखाती हूँ अंदर का टेक्सचर कितना बढ़िया सा इसका चेंज होते जाएगा। तो थोड़ा देर तक इसको घुमाते रहना है ऐसे स्पेचुला की हेल्प से। तो देखिए 10 से 12 मिनट के बाद ये बढ़िया सा डो जैसा बनना है, लेकिन और भी थोड़ी देर तक पकाना है। इसका जो बाइंडिंग है वो परफेक्ट है कि नहीं, किस तरीके से चेक करना है वो भी मैंने दिखाती हूँ। पहले देख लीजिए, ये मतलब कढ़ाई छोड़ के आ रहे, परफेक्ट बढ़िया सा इसमें कलर भी आ गए, मतलब थोड़ा सा भी इसमें कलर नहीं आए और बढ़िया सा परफेक्ट ये पाक भी गया, मतलब इसका जो बाइंडिंग है परफेक्ट है। आप चलिए इसको चेक भी करते हैं, इसके ये पेड़ा यानी मिठाई बढ़िया सा बनेगा कि नहीं। मैंने थोड़ा सा ही बहुत गर्म है, हाथों की हेल्प से थोड़ा सा ये बॉल जैसा बना रही हूँ और इसको देखिए पानी में मैंने डालते हूँ, थोड़ा सा नॉर्मल पानी में ये बॉल्स डाल दीजिए। तो देखिए ये थोड़ा सा भी मतलब पानी में घुल नहीं रहे, तो मतलब इसका जो बाइंडिंग है, ये जो डो है परफेक्ट है। तो इसी तरीक़ा से आप लोग चेक भी कर सकते हैं। आप चलिए मैंने इसको रख देती हूँ ऐसे ही थोड़ी देर तक, 15 से 20 मिनट तक और भी ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ऐसे ही नारियल और गुड़ बहुत ही गर्म होता है, गर्म गर्म इसका बना भी नहीं सकते हैं। 10 से 15 मिनट के बाद देखिए अच्छी तरह से हाथों में ये छू सकते हैं, मतलब ये जो बॉल्स जो बन रहे हैं परफेक्ट बन रहे हैं। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही इसको बनाना है। चलिए फिर इसका बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये पेड़े बनाने के जो साँचा होता है मैंने इसी की हेल्प से बनाऊंगी। आप चाहे तो नॉर्मल भी बना सकते हैं, किस तरीके से बनाने वो भी मैंने दिखाती हूँ। पहले अच्छी तरह से इस वाला साँचा को मैंने घी की थोड़ा सा लगा लेती हूँ ताकि आसानी से डिमोल्ट हो जाएगा। बड़ा साइज ज़्यादा नहीं बनाएंगे, मीडियम साइज का इसी तरीके से पेड़ा बना लिए। अब साँचा के ऊपर डाल देती हूँ, बहुत बढ़िया सा इसका डिजाइन भी आएगा और परफेक्ट टेक्सचर भी आएगा। बनाना बहुत Easy है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये बनाएंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो देखिए कितना बढ़िया सा मस्त देखने में लग रही है। साँचा के हेल्प से भी बना सकते हैं, नॉर्मल कैसे बनाएंगे वो भी चलिए दिखाती। पहले और एक बना के दिखाती हूँ। बहुत आसानी से डिमोल्ट हो रहे हैं, परफेक्ट इसका टेक्सचर भी है, बहुत फटाफट बन जाएगा, ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स भी ज़रूरत नहीं होता है। आप अगर बिना साँचा का बनाना चाहते तो इस तरीक़ा से पेड़ा जैसा बनाना।
और ऐसा ही गोल भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरीके से पेड़ा जैसा बना रही हूँ और हाथों की हेल्प से थोड़ा सा घुमा लेती हूँ। इसमें भी बहुत बढ़िया सा देखने में लगेगा, खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। तो देखिए इस तरीके से पेड़ा जैसा भी बना सकते हैं। आप चाहे तो इस तरीके से बना सकते हैं, ऐसा पर कोई भी साचा की हेल्प से भी बना सकते, ऐसा फिर ऐसे ही गोल लड्डू जैसे नारियल का होता है वो भी बना सकते हैं। ये लड्डू भी देखने में बढ़िया सा लगता है। आप कोई भी शेप में बना सकते हैं, कोई भी डिजाइन डाल के भी बना सकते हैं, लेकिन इसका बाइंडिंग जो है परफेक्ट बनाना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरा साचा के हेल्प से ये वाला पेड़े बना लिया। बहुत आसानी से बना सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखना, इसका टेक्सचर परफेक्ट होना है। नॉर्मली सिंपली दो इंग्रेडिएंट से इतना बढ़िया सा ये नारियल का पेड़ा बना सकते, उपवास में भी खा सकते हैं क्योंकि ये नारियल और ये गुड़ का बना हुआ है। कोई भी उपवास में बना सकते हैं, नॉर्मल खाने के लिए भी बना सकते हैं, तोड़ के भी दिखाते हो। तो देखिए कितना परफेक्ट ये टेक्सचर है। ठंडा होने के बाद और भी बढ़िया सा ये बन जाता है। तो देखिए अंदर भी कितना परफेक्ट ये टेक्सचर बन गया। और भी मैंने एक तोड़ के दिखाती हूँ। पंद्रह से बीस दिन ये नारियल का पेड़ा आप लोग स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। फ्रिज में नहीं रखना है। तो देखिए अंदर का टेक्सचर कितना मस्त है। फ्रिज में रखेंगे तो इतना बढ़िया सा टेस्ट नहीं आएगा। दो तीन दिन के बाद खाओगे तो ये वाला जो पेड़ा है और भी टेस्टी लगता है। सो फ्रेंड्स, आप लोग भी इसी तरीके से एक बार बना के देखिए। आई होप सबको बहुत पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.